Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग human anatomy and physiology का चैप्टर नंबर फाइव का लेक्चर नंबर टू है ना। ये जो लेक्चर है पूरा हीमोपोएटिक सिस्टम यानी कि ब्लड को लेकर के सारी बातें चल रही हैं। पहले लेक्चर में हम लोगों ने ब्लड का कंपोजिशन और उसके फंक्शन के बारे में चीजों को समझा और जाना। यहां हम लोग क्या करने वाले हैं, hemopoiesis, ब्लड बनता कैसे, आखिर कैसे जो ब्लड के कंपोनेंट थे platelets, monocyte, lymphocyte, RBC, WBC बनती कैसे हैं, कैसे बन रही हैं ये, ठीक है ना। तो hemopoiesis, पोइसिस का मतलब हो गया सिंथेसिस और हीम मतलब जो ब्लड है अपना बन कैसे रहा है, उसी के बारे में यहां पर डिटेल होने वाला है थोड़ा सा। तो आओ समझते हैं इसको। तो देखो जरा यहां पर स्टार्टिंग में इंट्रोडक्शन, वापस थोड़ा सा रिवीजन कि ब्लड के कंपोनेंट क्या-क्या होते हैं, देख लेते हैं फटाफट। ओके, तो कह रहा है इंट्रोडक्शन में क्या है, the blood is made up of more than ten different cells type. Blood के अंदर दस से ज्यादा टाइप के सेल मौजूद होते हैं। Each of these cell type falls into one of the three broad category. ये जो डिफरेंट टाइप के सेल्स है ये किसी ना किसी एक कैटेगरी में गिरेंगे, या तो आरबीसी होंगे या डब्ल्यूबीसी होंगे या प्लेटलेट्स होंगे, इन्हीं कैटेगरी में आएंगे। अब आरबीसी के बारे में हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ ही लिया था। These transport oxygen and haemoglobin throughout the body, इनका मेन काम क्या है, तो कहीं ना कहीं यहाँ पे इसके फंक्शन की बात कर दी, थोड़ा बता दिया कि ये काम क्या करते हैं। व्हाइट ब्लड सेल जिसको ल्यूकोसाइट्स भी कहते हैं, इनको एरिथ्रोसाइट्स भी कहते हैं। These support the immune system, इनका मेन काम क्या हो गया, ये हमारे इम्यून सिस्टम को सपोर्ट करते हैं। There are several different types of white blood cells, यहां पर कई सारे अलग टाइप के व्हाइट ब्लड सेल्स होते हैं जिनके बारे में हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ा था। फिर यहां थोड़ा सा देख लेते हैं, लिम्फोसाइट, न्यूट्रोफिल, इस्नोफिल, बेसोफिल और मैक्रोफेजेस। ठीक है, लिम्फोसाइट्स क्या है, including T cells and B cells. T cells, B cells किसमें आते हैं, लिम्फोसाइट्स के अंदर आते हैं, which help fight some viruses and tumours, है ना। ये वायरस, ट्यूमर्स या इंफेक्शन सब चीजों में फाइट करते हैं। Neutrophils, this help fight bacterial and fungal infection, खास करके किस पे अटैक करते हैं, ये बैक्टीरिया और फंगल पे अटैक करेंगे। Eosinophil, they play a role in inflammatory response. उम्मीद कर रहा हूं इंफ्लामेशन वाला वर्ड अब तुम्हारे दिमाग में क्लियर हो गया होगा। क्लियर है ना, इंफ्लामेटरी, इंफ्लामेशन क्या होता है, स्वेलिंग आ गई है, रेडनेस आ गई है, फीवर आ गया, ये सब क्या है, इंफ्लामेशन कहलाता है। And help fight some parasites, even कुछ पैरासाइट से भी लड़ने में हेल्प करता है। बेसोफिल की बात करें, these release histamines necessary for inflammatory responses. Last lecture में देखा था हम लोगों ने, ये हिस्टामाइन रिलीज करते हैं और दो और थे कंपोनेंट <coughs> कौन कौन से हैं बेसोफिल वाले, फटाफट कमेंट करो बताओ मेरे को। हिस्टामिन के अलावा और कौन से दो कंपोनेंट रिलीज करता है ये, मैक्रोफेजेस this engulf खा जाते हैं, डाइजेस्ट करते हैं। डेब्रिस, डेब्रिस मतलब जो सेल टूट फूट गई हैं, खराब हो गई हैं, इंक्लूडिंग बैक्टीरिया, यहां तक कि बैक्टीरिया को भी ये खा पी जाते हैं। अब प्लेटलेट्स, जिसको हम थ्रोम्बोसाइट्स भी कहते हैं, help in blood to clot, ये हेल्प करते हैं ब्लड के, ब्लड को क्लॉट करने में, ब्लड को कोगुलेट करने में। तो हम लोग यहां पर क्या पढ़ रहे थे कि ये बनते कैसे हैं, तो क्या चीज बननी है, ये सारे कुछ कंपोनेंट हैं ब्लड के, इन्हीं को हमका इनका फॉर्मेशन देखना है। तो ये पार्ट तो कहीं ना कहीं हमने पिछले लेक्चर में भी कवर कर लिया था, जस्ट थोड़ा रिकैप है कि हाँ ये सारे ब्लड के सेल्स होते हैं। अब डेफिनेशन ऑफ, अब यहां से स्टार्ट होता है hemopoiesis. ये सारे सेल थे जो ब्लड में पाए जाते हैं, इन्हीं का फॉर्मेशन हम देखेंगे आज के लेक्चर में। तो कह रहा है अच्छा, चाहे hemopoiesis कह लो, ये बच्चा कुछ कंफ्यूज हो सकता है, चाहे hemopoiesis कह लो या हेमेटोपोइसिस कह लो, एक ही बात है, ठीक है, शब्दों का खेल है थोड़ा सा। तो डेफिनेशन की बात करें अगर हम लोग, तो hematopoiesis is the production of all the cellular component of blood. तो hemopoiesis क्या है? hemopoiesis एक प्रोसेस है जिसमें ब्लड के सारे कंपोनेंट, जितने भी सेल्स हैं वो सब बनते हैं, एंड ब्लड प्लाज्मा और ब्लड का प्लाज्मा बनता है। तो सिंपल सा hematopoiesis is the production of all the cellular components. Blood के सारे के सारे सेलुलर कंपोनेंट्स जो बनते हैं वही सब क्या कहलाते हैं, उसका बनना क्या कहलाता है, हेमेटोपोइसिस कहलाता है। It occurs within the haemopoietic system, ये हेमेटोपोइटिक सिस्टम के अंदर होता है, which includes, कौन है हेमेटोपोइटिक सिस्टम? आ, कुछ ऑर्गन और टिश्यूज हैं जैसे कि bone marrow, liver and spleen. ये काम कहां पर होते हैं? जनरली सबसे बड़ा जो इसका पार्ट है वो बोन मैरो है, लिवर और स्प्लीन। ये haemopoietic system है जिसके अंदर ये काम होता है। या हम इसको यूं कह लें simply, hematopoiesis is the process through which the body manufacture, ये वह प्रोसेस है जिसके थ्रू बॉडी मैन्युफैक्चर करती है, बनाती है ब्लड सेल्स। अब ब्लड सेल ऊपर हमने डिस्कस किए, वापस रिकैप किया, जो ब्लड सेल्स का बनना बॉडी के द्वारा हेमेटोपोइसिस कहलाता है। It begins early in the development of embryo. सबसे पहले इसकी शुरुआत कहां हो जाती है? जब एम्ब्रियो, हम लोग जब मां के गर्भ में होते हैं, मां के पेट में होते हैं, तभी हेमेटोपोइटिक्स, hemopoiesis स्टार्ट हो चुकी होती है बिफोर बर्थ, हमारे जन्म लेने से पहले। And continues for the life of an individual, और एक इंडिविजुअल के, एक इंसान के जिंदगी भर क्या है ये बनता रहता है। अब hematopoiesis begin during the first week of embryonic development. ये एक क्वेश्चन आ सकता है कि बच्चे में सबसे पहले खून की कब बनना स्टार्ट होता है, तो फर्स्ट वीक ऑफ एम्ब्रियो, जब एम्ब्रियो बन जाता है तो उसके पहले हफ्ते में खून बनना स्टार्ट हो जाता है। All blood cells and plasma develop from stem cells. अब स्टेम सेल्स क्या होते हैं हम सबको पता है, हमारी बॉडी में स्टार्टिंग में एक जाइगोट होता है, ये जाइगोट होता है, जाइगोट से एक पूरा गुच्छा बनता है, है ना, ये इसके अंदर जितने भी सेल्स हैं ये सब सेल्स क्या कहलाते हैं, स्टेम सेल्स, क्योंकि इनके अंदर क्षमता है कि बॉडी का कोई भी ऑर्गन को क्या कर सकते हैं, ग्रो, अ, बना सकते हैं ये। तो ये सबके सब किससे बनते हैं, स्टेम सेल से बनते हैं, that can develop into any other cell, जो कि किसी भी दूसरे सेल में बदल सकता है। बात समझ में आई? ये दो डेफिनेशन हो गई, ये इसके बारे में कुछ एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन आ गई। अब वापस से देखते हैं, हम लोग यहाँ सीख तो लिया कि एम्ब्रियो में होता है, बाद में इंसानों के अंदर होता है, लेकिन एग्जैक्टली बात करें वेयर डज it occur, तो और थोड़ा डिटेल में देखें कि होता एग्जैक्टली कहां पर है। तो हेमेटोपोइसिस इन एम्ब्रियो, एम्ब्रियो की बात करें, it is also called primitive hematopoiesis. Primitive मतलब क्योंकि हमारे जन्म से पहले की कहानी है, पैदा नहीं हुए हैं, तो इसको प्रिमिटिव हेमेटोपोइसिस भी कह देते हैं। Hematopoiesis in the embryo produces only red blood cells, very important question. Embryo में केवल आरबीसी बनता है, ठीक है ना, मतलब कि red blood cells that can provide developing organ with oxygen, जो ऑर्गन डेवलप हो रहे हैं उनको ऑक्सीजन मिल सके, इसीलिए वहां बनना स्टार्ट हो जाता है। अब इसका क्या मतलब है, केवल आरबीसी बना रहा है, क्या बाकी सेल नहीं बन रहे हैं? आओ देखें, समझते हैं। At this stage in development the yolk sac, अगर थोड़ी कहानी पता हो, अंडा जैसा होता है, उसमें यॉल्क सैक होता है, हमारी बॉडी में भी जब होता है एम्ब्रियो तो यॉल्क सैक पाया जाता है, जो कि नरिश करता है एम्ब्रियो को until the placenta is fully developed, ठीक है ना। जब तक प्लेसेंटा पूरा नहीं बन जाता, क्योंकि प्लेसेंटा से ही तो खाना पीना आता है, तब तक जो यॉल्क सैक होता है वो उसको नरिशमेंट देता है, कंट्रोल करता है हेमेटोपोइसिस, और वो हेमेटोपोइसिस को भी कंट्रोल कर रहा है। As the embryo continue to develop, लगातार बढ़ता रहता है, the hematopoiesis process move to the liver. अब वो कहानी कहां पहुंच जाती है, लिवर के पास, बच्चे की लिवर, लिवर टेक ओवर कर लेता है कि अब हम बनाएंगे खून। The spleen and bone marrow, कहां कहां पहुंच गया, स्प्लीन और बोन मैरो के पास, and begins producing the other types of blood cells, और फिर दूसरे ब्लड सेल्स बनना स्टार्ट हो जाते हैं। तो ये एग्जैक्ट कहानी आ गई। शुरुआत में एग यॉक, यॉक सैक होता है, फिर जब प्लेसेंटा पूरा बन जाता है उसके बाद ये ट्रांसफर हो जाता है लिवर, स्प्लीन और बोन मैरो के पास। वो लोग फिर क्या बनाते हैं, red bone, red blood cells बनाते हैं, ठीक है ना। आगे आते हैं, इन अडल्ट की बात कर लें। In adult, hematopoiesis of red blood cells and platelets occur primarily in bone marrow. Primarily, अ, दूसरी जगहों पे भी होते हैं, लेकिन खास करके कहां होते हैं, बोन मैरो में। क्वेश्चन है सब वन मार्क्स क्वेश्चन है तुम्हारे, ठीक है। और बाद में लिखना तो है ही हमें अगर क्वेश्चन आ रहा है ये, ठीक है। आगे आते हैं, खैर ये, ये लिखना नहीं है हमें, लिखने, लिखेंगे क्या हम लोग, जब हमारा क्वेश्चन क्या आएगा बताऊंगा मैं अभी, कि प्रोसेस ऑफ हेमेटोपोइसिस, ये है हमारा मेन क्वेश्चन, ठीक है ना। तो मैंने जब, अ, इसका समझा रहा था, previous year question paper discuss किया है जो मैंने उसमें बताया था मैंने कि कुछ चीजें जब पढ़ते हैं तो उसके आजू बाजू की कुछ चीजें पढ़ी जाती हैं समझने के लिए, और कई बार क्वेश्चन वहां से आता है वन मार्क्स वाला। लेकिन जो तुम्हारा मेन क्वेश्चन है, जो तुम्हारा मेन क्वेश्चन है जो तुम्हारा मेन क्वेश्चन है वो तुम्हारा कहां से आएगा, टू थ्री फाइव मार्क्स वाला, वो तुम्हारा यहीं से आएगा। क्लियर है बातें, ये बात समझ में आ रही है? ठीक है, आगे आते हैं। अब the lymph system, particularly the spleen, lymph nodes and thymus produces a type of white blood cells called lymphocytes. अब जो लिम्फ सिस्टम है, ठीक है, बोन मैरो तो आरबीसी बना रहा है, लेकिन जो लिम्फ सिस्टम है, खासकर spleen, lymph nodes and thymus, ये प्रोड्यूस करते हैं क्या, white blood cells called lymphocytes. Tissue in the liver, spleen, lymph nodes and some other organs produces another type of white blood cells called monocytes. ठीक है, तो ये जगह बता दी है कहां कहां से क्या क्या चीज बन रही है। क्लियर है? तो ये सब तो ठीक है, नॉर्मल चीजें थी, हमें समझनी थी। अब आते हैं असली चीज कि रियल में अगर एग्जाम में आ गया, सपोज दो या तीन नंबर में आ गया, तो अगर तुम ये चार्ट इतना बना के आ जाते हो, थोड़ा छोटा कर दूं मैं ताकि एक ही मजा, ठीक है, अगर ये तुम इतना चार्ट बना के आ जाते हो पर्याप्त है hemopoiesis, इसके अंदर तीनों चीजें कवर हो रही हैं। आओ देखते हैं। देखो स्टार्टिंग में जो स्टेम सेल्स होते हैं, जिसको हम हेमेटोब्लास्ट, हेमेटोसाइटोब्लास्ट, ये नाम पक्का याद रखेंगे, ठीक है, मल्टीपोटेंट हेमेटोपोएटिक स्टेम सेल, इसे हम लोग H haematopoietic stem cell H S C या कई बार मल्टीपोटेंट के लिए एम एच सी भी बोल देते हैं, <clears throat> ठीक है, एम एच एस सी बोल दें या एच एस सी बोल दें। ये जो सेल होते हैं ये फर्दर दो पार्ट में डिवाइड होते हैं। एक होते हैं common myeloid progenitor C M P और कॉमन लिम्फॉइड प्रोजेनेटर। लिम्फॉइड का मतलब समझ रहे हो, लिम्फ, लिम्फ यानी कि हमारे पास क्या बनेंगे, जो हमारा इम्यून सिस्टम को वो करता है, बी लिम्फोसाइट टी लिम्फोसाइट वाला, सी एल पी। क्लियर है? अब क्या होता है, जो माइल, प्रोजेनेटर होते हैं ये फर्दर डिवाइड होते हैं, इनके कई सारे स्टेप्स होते हैं ये, ठीक है। ये किसको बनाएंगे, मेगाकार्योसाइट्स को। मेगाकार्योसाइट्स किसको बना देगा, थ्रोम्बोसाइट्स, प्लेटलेट्स। वहीं से क्या बनेंगे, एरिथ्रोसाइट्स। यहीं से क्या बनता है, मास्ट सेल बनते हैं। और ये, माइलॉइड किसमें बदलता है, मायोब्लास्ट में, माइलोब्लास्ट में। जो माइलोब्लास्ट होते हैं ये फर्दर प्रोसेस जो होती है, बेसोफिल, न्यूट्रोफिल, इस्नोफिल और मोनोसाइट, मोनोसाइट फर्दर आगे जाकर के मैक्रोफेजेस में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो ये अभी इनके बीच में और भी स्टेप्स हैं जो मैं डिटेल में बताऊंगा थोड़ा सा अभी। फिलहाल अगर ये आप इतना चार्ट बना के आते हैं दो नंबर के क्वेश्चन में या तीन नंबर के क्वेश्चन में तो पर्याप्त है। तीन नंबर में थोड़ा डिटेल भी कर देंगे। अब कॉमन लिम्फॉइड प्रोजेनेटर है, इसमें क्या बनते हैं, natural killer cell, large granular lymphocytes और स्मॉल लिम्फोसाइट्स में टी लिम्फोसाइट्स, और फिर ये आगे बदल जाते हैं बी लिम्फोसाइट्स में, और ये बदल जाते हैं प्लाज्मा सेल्स। जब इन्फेक्शन वगैरह होते हैं तो बी लिम्फोसाइट्स किसमें बदल जाते हैं, प्लाज्मा सेल्स में बदल जाते हैं। अभी ये कहानी कुछ बच्चों को समझ में आ रही होगी, कुछ बच्चों को समझ में नहीं आ रही होगी, तो फिलहाल इसको जरूर याद जरूर कर लेना। अब हम इसकी क्या करते हैं, थोड़ी सी डिटेलिंग लेके चलते हैं कि ये कहानी समझ में आ गई।
H S C, C M P, C L P, ठीक है ना, ये पार्ट हमारा एरिथ्रोब्लास्ट का इधर आ गया। देखो erythropoiesis, erythropoiesis, आरबीसी, thrombopoiesis, ठीक है ना, यह है ल्यूकोपोइसिस, ये ल्यूको जो ल्यूकोसाइट्स हैं, डब्ल्यूबीसी हैं, तो ये वाला पार्ट किसका है, leucopoiesis का है। तो तीनों पार्ट आ गए, erythropoiesis, thrombopoiesis और leucopoiesis. क्लियर है? अब इनको बारी बारी से देख लेते हैं हम लोग, अब हम इनको बारी बारी से देख लेते हैं। The process क्या कह रहा है, the rate of hematopoiesis depend on the, किस गति से, किस रफ्तार से hemopoiesis होगी वो डिपेंड करेगा बॉडी की नीड पर कि हमारी बॉडी को कितनी जरूरत है। The body continually manufactures new blood cells, हमारी बॉडी लगातार नए ब्लड सेल्स को क्या कर रही है, बना रही है। क्या थोड़ा सा बात समझ में आई, हमारी बॉडी लगातार नए ब्लड सेल्स को बना रही है टू रिप्लेस ओल्ड वन, जिससे कि जो हमारे ओल्ड वन है वो जो पुराने वाले सेल हैं वो क्या हो जाए, रिप्लेस होते जाएं और नए बनते जाएं। About 1% of the body's blood cell must be replaced every day. एक परसेंट सेल रोज बदल जाते हैं। सोचो कितना डिवीजन हो रहा है हमारी बॉडी में, कितना काम हो रहा है, कितनी एनर्जी खर्च हो रही है, है ना। White blood cells have the shortest life span. RBC की लाइफ स्पेन कितनी थी, 120 दिन की। रेड ब्लड सेल कितना जिंदा रहते हैं, 120 दिन। और जो व्हाइट ब्लड सेल है वो सबसे छोटे दिन, मतलब एक सौ बीस, बहुत छोटी लाइफ स्पेन होती है, जल्दी जल्दी टूटते फूटते रहते हैं। लड़ाई क्यों? क्योंकि लड़ते झगड़ते रहते हैं। इन्फेक्शन आया, हम कुछ भी खा रहे हैं ना तो हमारी बॉडी में इन्फेक्शन तो जा ही रहा है, उससे लगातार लड़ाई चल रही है। Sometime surviving just a few hour, कई बार कुछ घंटे के लिए जिंदा रहते हैं। To few days while red blood cells have last up to 120 days, जबकि रेड ब्लड सेल लगभग 120 दिन तक जिंदा रहता है। तो ये कहानी समझ में आ रही है कि अच्छा ये तो बहुत जल्दी टूट फूट जा रहे हैं, ये कॉन्सेप्ट बैठाया जा रहा है कि अच्छा जल्दी जल्दी टूट जाते हैं, इसीलिए इनका बनना भी बहुत ज्यादा जरूरी है। आगे आते हैं अब। Okay, each type of each type of blood cells follow slightly different path. वो एक मेन चार्ट तो हो गया, उसके बाद क्या कह रहा है, हर एक सेल का थोड़ा सा रास्ता अलग होता है बनने का, है ना, हेमेटोपोइसिस का। All begin as a stem cell, सबकी शुरुआत कहां से होती है, स्टेम सेल से होती है, called multipotent haemopoietic system stem cells. ठीक है, ये किसमें ये आ गए, आ, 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 आ। ओके, तो हम लोग यहां पे आते हैं और बैक भी चलते हैं, ये देखो, ताकि हमारे सामने चीजें बनी रहे। ये ओके, तो शुरुआत कहां से होती है? मल्टीपोटेंट हेमेटोपोएटिक स्टेम सेल्स, है ना, एच एस सी, ये रहा H S C, multipotent haematopoietic stem cell, ठीक है, बताता चल रहा हूं मैं साथ साथ में। फ्रॉम देयर, वहां से haemopoiesis follows two distinct path है, वहां से दो रास्ते इसके टूट जाते हैं, दो रास्ते बदल जाते हैं, ये दो रास्ते हो गए, एक रास्ता ये हो गया, दूसरा रास्ता ये हो गया। क्लियर है बात समझते चलना, किसका थोड़ा सा, ओके। अब ट्राई लाइनेज, ट्राई लाइनेज मतलब तीन लाइनें होती हैं हेमेटोपोइसिस की, refer to the production of three types of blood cell. Tri lineage का मतलब तीन टाइप का ब्लड सेल का प्रोडक्शन हो रहा है, platelets, red blood cells and white blood cells, तीन तरह के सेल्स बन रहे हैं, ठीक है, प्लेटलेट्स, रेड ब्लड सेल्स और व्हाइट ब्लड सेल्स, ठीक है, ये तीन लाइनें हो गई यहां पर। आगे आते हैं, वहां पर थोड़ा सा अलग से एक और सेल का दिखा रखा है, ठीक है। Each of these cells begin with the transformation of HSC into the cell called common myeloid progenitor. तो देखो यहाँ पर क्या है, तुम लोग अगर इसको सिंपल करना चाहो तो जैसे, अ, हिमो दिखाना चाहते हो, पूरा लंबा याद नहीं रख पा रहे हो, तो सिंपल ऐसे कर सकते हो, एचएससी से यहाँ पे क्या बना, कॉमन माइलॉइड सीएमपी, है ना, यहां से क्या बना, ये बना, इसके तीन पार्ट ऐसे तोड़ दो, तो कहीं ना कहीं अपना अपना अंडरस्टूड है, लेकिन फिर इसको बताना पड़ेगा एचएससी है क्या, ये क्या है, ठीक है। कॉमन माइलॉइड प्रोजेनेटर बदल गया ये। After that the process very slightly, उसके बाद जब सीएमपी में बदल गए ये लोग, जब सीएमपी में बदल गए उसके बाद यहां तो डायरेक्ट एरो बन के दिखा दिया कि इसके बाद ये बन गया, ये बन गया, लेकिन हर एक के लिए थोड़ी थोड़ी प्रोसेस अलग हो जाती है, हम खास खास की प्रोसेस पक्का देखेंगे, ठीक है। At each stage the process the precursor cells become more organise, जो प्रिकर्सर सेल होता है काफी ज्यादा ऑर्गेनाइज हो जाता है। देखो यहां पे समझते हैं, तो हुआ क्या अभी है, रेड ब्लड सेल या erythropoiesis एंड प्लेटलेट्स या thrombopoiesis. Red blood cell CMP cells change five times. CMP cells जो होता है हमारा, है ना, जो ये सीएमपी सेल था ये पांच बार बदलता है, यानी कि वो एरिथ्रोसाइट बनने से पहले, यहां आने से पहले पांच टाइम, पांच स्टेप में कन्वर्ट हो चुका होता है। कौन से वो पांच स्टेप, ये देखो, बोन मैरो के अंदर क्या हो रहा है, megakaryocyte, erythroid progenitor MEP, pro erythroblast, early erythroblast, intermediate erythroblast, late, late erythroblast. और जैसे ही ये बोन मैरो से बाहर निकलता है प्लाज्मा में जाने के लिए, ये न्यूक्लियस बाहर आ गया इसका, देखो न्यूक्लियस फ्री हो जाता है, ठीक है ना। अब क्या हुआ, पेरिफेरल ब्लड, अब ये कहां आ गया, ब्लड में आ गया। अब इसकी जिंदगी 120 दिन की है न्यूक्लियस निकलने के बाद। रेटिकुलोसाइट बनता है और फाइनली क्या बन जाता है, आरबीसी बन जाता है। तो ये देख लो, एक दो तीन चार पांच छह सात, लगभग सात सेल्स में कन्वर्ट होने के बाद फाइनली क्या बना, ये आरबीसी बना है। तो ये सारे स्टेप तो मैंने यहां पर नहीं लिखे, यहां डायरेक्ट दे दिया, लेकिन हाँ जब दो मार्क्स का क्वेश्चन आएगा तो उसमें ये चार्ट पर्याप्त काम करेगा, पूरा काम करेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और अगर केवल ये आ जाए, erythropoiesis आ जाए, तो यहां पे क्या करोगे, इसके आगे ये काम और कर दोगे, erythropoiesis आ जाए तो यहां पर क्या कर दोगे, एचएससी, सीएमपी और लो, हो गया erythropoiesis, एक लाइन में खत्म। ये लिख दोगे इस तरीके से, खत्म, बस। erythropoiesis दो नंबर में आई है तो इतना लिख करके ये नाम के साथ लिख के चले आओगे, खत्म कहानी। क्लियर है बातें? तो क्या कह रहा है ये तो खैर ओके, ये बात हो गई। अब प्लेटलेट्स की बात कर लें तो प्लेटलेट्स में देखो दे ही रखा है H S C common myeloid progenitor, ये तो, तो कॉमन था ही था ही। मेगाकारियोब्लास्ट है ना, ये मेगा, मेगाकारियोसाइट था, ये मेगाकारियोब्लास्ट है, प्रो मेगाकारियोसाइट, मेगाकारियोसाइट्स और फाइनली क्या बने, ये प्लेटलेट्स बने। तो ये इसका स्टेप आ गई सारी, सिंपल है, स्टेप लिख के आओगे काफी है, पर्याप्त है, ठीक है ना। और पूरे का कंबाइंड का पूछ लेगा, सिंगल सिंगल पूछ रहा, दो नंबर में प्लेटलेट्स का पूछ लिया, थ्रोम्बो है ना, इसको हम लोग क्या बोलते हैं प्लेटलेट वाले को, thrombopoiesis. क्या बोलते हैं इसको हम लोग, thrombopoiesis. अगर thrombopoiesis पूछ लिया तो एक दो तीन ये स्टेप लिख के चले आओ, काफी है, ठीक है ना। या तीन नंबर में आ गया thrombopoiesis, तो पहले इस वाले चार्ट को बना दो, फिर इसको बता दो कि यहां से हमारा पार्ट ये थोड़ा सा अलग हो जाता है, पर्याप्त है, इससे ज्यादा कुछ नहीं है, यही आंसर आएगा। क्लियर है? ये पक्का ध्यान रखें, एच एस सी का फुल फॉर्म क्या है, सी एम पी का फुल फॉर्म क्या है, ये बातें दिमाग में रखनी है। चलें आगे, अब व्हाइट ब्लड सेल है ना, या leucopoiesis, तो ये भी सिंपल है, यहां पे कुछ नहीं है। यहां पर क्या हुआ है, वही जो ये एच पी एस सी है, फिर सी एफ यू ये कॉमन वाला आ गया, ये बदल जाते हैं माइलोब्लास्ट में, मोनोब्लास्ट में, लिम्फोब्लास्ट में, ब्लास्ट ब्लास्ट ब्लास्ट, माइलोब्लास्ट वाले न्यूट्रोफिल, इस्नोफिल, बेसोफिल में, ये मोनोसाइट्स में, ये लिम्फोसाइट्स में, ठीक है। इसका और एक अगर हम देख लें तो ये देखो जो सी एफ यू है वो क्या है, कॉमन, कॉमन लिम्फॉइड प्रोजेनेटर। ये किसमें बदलते हैं, माइलोब्लास्ट में। देखो दिखा दूं मैं जरा, यहां से समझोगे, कॉमन लिम्फॉइड प्रोजेनेटर, ठीक है ना, ये किसमें बदल जाता है, ये इन तीन में बदल जाएगा। चाहे इसको यहां से ले लो, ये कॉमन लिम्फॉइड प्रोजेनेटर हो गया तुम्हारे पास, और ये क्या हो गया, एच एस सी हो गया, ठीक है। अब जो सी एल पी है ये बदल जाता है तुम्हारा माइलोब्लास्ट में, मोनोब्लास्ट में, लिम्फोब्लास्ट में, यही चीज दे रखी है, ठीक है। इस चार्ट को याद कर लो, अच्छी बात है। अब यहां पर क्या, बिल्कुल सारे स्टेप दे दिए, pro lymphocyte, pro granulocyte, leucoblast, ये ल्यूकोब्लास्ट आ गया, ठीक है ना। माइलोब्लास्ट के बाद ल्यूकोब्लास्ट, ल्यूकोब्लास्ट के बाद कई सारे प्रोसेस, एक स्टेप, दो, तीन, चार, और फाइनली न्यूट्रोफिल बना। फिर ये कई स्टेप में जाके इस्नोफिल बना, ये कई स्टेप में जाके फिर बीसोफिल बना। मतलब कि ये अगर तुम्हारे पास डायरेक्ट leucopoiesis तीन नंबर में आ गई है तो इस चार्ट को बना दो। अगर hemopoiesis तीन नंबर में आ गई, hemopoiesis पांच नंबर में आ गई है तो पहला वो बड़ा वाला चार्ट, फिर ये अलग अलग चार्ट बना दो, ठीक है। चार्ट बना दोगे पर्याप्त है, एक्स्ट्रा लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और केवल दो नंबर में hemopoiesis आ गई तो स्टार्टिंग वाला, बात समझ में आ रही है ना, स्टार्टिंग वाला दो नंबर के लिए hemopoiesis आ गई, डायरेक्ट क्या आ गया, hemopoiesis, तो ये दो नंबर के लिए पर्याप्त है चार्ट। ये क्लियर है, बातें समझ में आ रही है? तो क्वेश्चन के हिसाब से हमको आंसरिंग करनी है। अब इसको हम पढ़ लेते हैं। यहां पर क्या कह रहा है ये? There are several types of white blood cells, कई टाइप के व्हाइट ब्लड सेल्स होते हैं। Each following an individual path, हर एक अपना एक अलग रास्ता तय करता है बनने के लिए। During hematopoiesis all white blood cell initially transform from CMP cell into the myeloblast. हर कोई स्टार्टिंग में क्या है, सीएमपी सेल्स, अच्छा ठीक है, सीएमपी सेल से कहां बदलता है ये, माइलोब्लास्ट में बदलता है। सीएमपी से माइलोब्लास्ट, हर एक कोई किस्म बदलेगा, माइलोब्लास्ट में आ गया, सीएमपी से माइलोब्लास्ट में आ गया। अब after that the process is as follow, उसके बाद प्रोसेस ऐसी होती है, before becoming a neutrophil, eosinophil और basophil, myeloblast goes through four further stages of development. Neutrophil, eosinophil, basophil बनने से पहले माइलोब्लास्ट चार स्टेजेस से और गुजरता है, जो यहां मेंशन नहीं है, जो यहां मेंशन है, है ना, एक दो तीन चार, चार स्टेजेस से और गुजर रहा है, ठीक है। To become a macrophage a myeloblast has to transform three more time, ठीक है, माइलोब्लास्ट मैक्रोफेज बनने के लिए उसको तीन और स्टेज से गुजरना पड़ता है। Second pathway of hematopoiesis produce T and B cells. अब आ गया सीएलपी वाला जो मैंने यहां लिखा था, ठीक है ना, ये आ गया सेकंड पार्ट बी और टी और बी वाला। तो क्या कह रहा है, जो produce lymphocytes MHC transforms into cells called common lymphoid progenitor, है ना, जो एमएचसी वही आ गया, एच एस से एच एस सी पी था ना, तुम लोग कुछ कंफ्यूज ना हो जाओ, एम एच सी पी है ना, एम एच सी वाला था, वैसे ही एच एस पी, तो कहीं पे एम एच सी लिखा होता, कहीं पे एच एस सी लिखा होता, कंफ्यूज नहीं करना। तो क्या आ गया ये <coughs> MHC. To produce lymphocytes MHC transform into cells called common lymphoid progenitor CLP, है ना, बी टी और बी सेल्स के लिए सीएलपी चाहिए, which then become lymphoblast, जो बाद में किसमें बदल जाते हैं, लिम्फोब्लास्ट में। Then lymphoblast differentiate into infecting fighting T cells and B cells. Some B cells differentiate to plasma cells after exposure to infection. तो यानी कि यहां पे क्या कर सकते हो, एच एस सी, उसके बाद क्या है C L P, C L P के बाद किसमें बदले हैं ये, लिम्फोब्लास्ट, यहां क्या लिख दोगे, लिम्फोब्लास्ट। तो इस तरीके से याद करें एरो बना बनाकर, ये तीन याद हो गए, H C P, C L P, lymphoblast. अब लिम्फोब्लास्ट के बाद क्या है, ये आगे की अपनी कहानी चलेगी। क्लियर है बातें? तो ये जो नाम है ना, इन नाम का बड़ा खेल रहेगा वन मार्क्स क्वेश्चन में। क्लियर है बातें? और जो बी सेल्स होते हैं वो डिफ्रेंशिएट कर जाते हैं प्लाज्मा सेल में, जब फर्दर कोई इंफेक्शन आता है तो बी सेल कैसे बदल जाते हैं प्लाज्मा सेल्स में। थोड़ा सा यहां पर क्या है चीजें, आ, ये लिम्फोब्लास्ट ठीक है, थोड़ी सी यहां पर चीजें क्या है लर्न करने वाली हैं, थोड़ा सा समझना पड़ेगा क्योंकि कुछ यहां पर ये टॉपिक तो बिल्कुल नया है, इलेवन ट्वेल्थ में भी नहीं पढ़ा होता हम लोगों ने, तो कुछ टर्म्स नए आ रहे हैं बस, और कुछ नहीं है। बात समझ में आ रही है?
लो, इस तरीके से हमने खून बना लिया अपना और ये ऐप बना लिया हमने, <laughs> ठीक है। तो पढ़ते रहना है और रिवाइज पक्का करते रहें। जो टॉपिक टफ लगते हैं उनको लेक्चर दो बार देख लो, ठीक है ना। और जो मैं बताता हूं अपने शॉर्ट, जिस तरह से मैं अभी बता रहा था कि कोशिश करना है इस तरीके से, ये अगर इस तरह से दिक्कत है या फिर इस तरह से अपने लाइनें लिख लिख करके इसके फुल फॉर्म याद कर लेंगे और करते रहोगे, ठीक है ना। बाद बाकी अपना ऐप यहाँ मौजूद है हेल्प करने के लिए, मेरा फोन नंबर यहाँ मौजूद है, यूट्यूब पर lecture notes free of cost में अवेलेबल है, एक्स्ट्रा प्रैक्टिस के लिए ये अवेलेबल है, ठीक है ना। और कोर्स को आप चाहो तो दो इंस्टॉलमेंट में भी ले सकते हो, सारे ऑप्शन अवेलेबल हैं, हर एक तरीके से आपकी हेल्प करने के लिए mind nurture यहां मौजूद है। क्लियर है? तो पढ़ते रहो बस, अच्छा चाहिए हमको फाइनल रिजल्ट, और रिवीजन करते रहोगे तो पक्के से रिजल्ट अच्छा आएगा, कोई भी तुमको रोक नहीं सकता है अच्छा रिजल्ट लाने से। तो पढ़ते रहो और रिवाइज करते रहो। All the best.